Good morning everyone, sixth class. तो आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं एक्सरसाइज 3.5। एक्सरसाइज 3.5 को स्टार्ट करेंगे। देखिए पिछली लेक्चर में, पिछले एक्सरसाइज में जो वो हम लोग डिविजिबिलिटी टेस्ट के बारे में पढ़ चुके हैं, डिविजिबिलिटी रूल्स के बारे में पढ़ चुके हैं कि कोई नंबर जो वो टू से डिविजिबल है या नहीं, थ्री से डिविजिबल है या नहीं, ऐसे करके जो वो हम लोग इलेवन तक जो वो कंप्लीट कर चुके हैं। अब जो वो एक्सरसाइज 3.5 में जो वो कुछ और रूल्स जो वो हमें पढ़ना पड़ेंगे, तभी जो वो हम लोग एक्सरसाइज 3.5 को स्टार्ट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कुछ बातें जो वो आपको पता होनी चाहिए, फिर जो वो हम लोग करेंगे एक्सरसाइज 3.5 का first, second and third question. तो हम आगे हैं अपनी NCERT बुक में। NCERT बुक में जो वो 3.6 को स्टार्ट करने से पहले जो वो यहाँ पे लिखा है सम मोर डिविजिबिलिटी रूल। तो आपको कुछ और जो वो डिविजिबिलिटी रूल्स पता होने चाहिए। जैसे कि यहाँ पे लिखा है if a number is divisible by another number then it is divisible by, very important है, सुनिए ध्यान से, if a number is divisible by another number then it is divisible by each of the factor of that number. देखिए क्या बोल रहा है, जैसे मान लो एग्जांपल के लिए मैं लिख रहा हूँ फैक्टर ऑफ 18। आपको पता है कि 9 जो वो 18 का फैक्टर है, क्योंकि 9 से जो वो ये 9 का मल्टीपल है, 9 के 9 से अगर डिवाइड करेंगे तो पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, तो इसलिए 9 जो वो इसका फैक्टर है। अगर मैं 9 के फैक्टर निकालूँ तो 9 का फैक्टर देखिए 3 है, 9 का फैक्टर जो वो और क्या है, आ, अच्छा 1 तो सबका फैक्टर होता है, ठीक, चलिए ठीक है, 9 का फैक्टर जो वो 3 है। अगर मैं बोलूँ कि 3 से 18 डिवाइड हो जाता है तो यस 18 भी हो जाता है। मतलब कि किसी नंबर का अगर मैं फैक्टर निकालूँ, उस उस फैक्टर का भी फैक्टर निकालूँ तो जो भी फैक्टर लास्ट में निकलेंगे वो नंबर भी उस बड़े नंबर को डिवाइड कर जाएगा। तो तभी लिखा है if number divisible by another number then it is divisible by each of the factor, मतलब कि वो नंबर जो वो सभी फैक्टर से डिविजिबल होगा। नेक्स्ट देखिए, जैसे यहाँ पे जो वो एक एग्जांपल दिया हुआ है, इसको भी आप ध्यान से देखिए। जैसे the number 80 is divisible by 4 and 5। आपको पता है कि 80 जो फोर और फोर से भी हो जाता है, 5 से भी हो जाता है, ठीक है। 24 जा जो वो 80 होता है। अगर 5 से हम देखें तो कितने 5 जा 80 होता है, शायद 16 5 जा होता है, ठीक है, 16 5 जा 18 होता है। चलिए चेक करते हैं, 16 5 जा 18 होता है, यस, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे लिखा है, जैसे इसने बोला है 80 जो वो डिविजिबल है 4 से 5 से, तो हमने चेक कर लिया, यस 4 और 5 से डिविजिबल है। It is also divisible by 20, ठीक है, it is also divisible by 20, मतलब कि ये इन दोनों के मल्टीपल से भी डिविजिबल होगा, क्योंकि 80 के जब हम फैक्टर निकालेंगे तो 20 भी तो उसका फैक्टर होगा, 20 भी तो उसका फैक्टर होगा। तो इसका मतलब है कि 4 मल्टीप्लाई बाई 5 20 से भी ये डिवाइड हो जाएगा।
और इसने और ये बोल रहा है कि and four and five are co prime. Co prime का क्या मतलब होता है कि ऐसे प्राइम नंबर जिनके बीच में डिफरेंस जो वो वन का हो, जिनके बीच में अगर हम कॉमन फैक्टर निकालें तो वन ही कॉमन फैक्टर आए, तो उसको बोलते हैं को प्राइम नंबर। हमने जो पिछली लेक्चर में, पिछले एक्सरसाइज में इसकी बात कर ली थी। नेक्स्ट जैसे similarly sixty is divisible by three and five, तो आप बोल सकते हैं sixty is divisible by three multiply by five fifteen. Yes, तो आपने इसको भी ध्यान से देखिए, if a number is divisible by two co prime number, अगर दो को प्राइम नंबर से जो वो कोई नंबर डिविजिबल हो जाता है, जैसे सिक्सटी जो वो थ्री और फाइव, ये जो वो को प्राइम नंबर है, को प्राइम नंबर है, then it is divisible by their product also, their product also. अच्छा, मैंने यहाँ पे बोल दिया फोर और फाइव के बीच में डिफरेंस जो वो वन का होना चाहिए, डिफरेंस की बात नहीं करेगा, फैक्टर जो वो उनके बीच में सिर्फ एक ही होना चाहिए और वो होना चाहिए वन, ठीक है, वो होते हैं को प्राइम नंबर। तो वैसे ही if a number divisible by two co prime number, तो दो को प्राइम नंबर है थ्री और फाइव सिक्सटी, तो then it is divisible by their product also, मतलब कि उसके प्रोडक्ट से भी हमेशा ही डिविजिबल होगा। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे the number sixty and twenty, the number sixty and twenty both divisible by four, the number sixty plus twenty thirty six are divisible by four, ठीक है, ये भी काफ़ी अच्छा रूल्स है। ये बोल रहा है कि if two given number are divisible by number, अगर कोई दो नंबर जो वो डिविजिबल है किसी नंबर से, then their sum is also divisible, then their sum is also divisible. जैसे सिक्सटी और ट्वेंटी जो वो फोर से डिविजिबल है, तो सिक्सटी और ट्वेंटी को प्लस किया थर्टी सिक्स आया, तो वो भी फोर से डिविजिबल होगा, ऐसा ही बोल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए फोर्थ में, फोर्थ में लिखा है if two given number are divisible by a number, मतलब कि अगर कोई दो नंबर जो वो एक नंबर से डिविजिबल है, then their difference is also divisible. ये बिल्कुल थर्ड जो भी हमने पीछे पढ़ा अभी वो उसके बिल्कुल अपोजिट है। इसमें लिखा है कि जैसे thirty five and twenty are both divisible by four, sorry five, is there difference, मतलब कि डिफरेंस निकाल दिया फिफ्टीन, तो फिफ्टीन भी तो डिविजिबल है फाइव से, मतलब कि अगर कोई दो नंबर जो वो किसी नंबर से डिविजिबल है दोनों नंबर से, तो इसका मतलब है इन दोनों का डिफरेंस भी उस नंबर से डिविजिबल होगा, ठीक है। तो वही लिखा है if two given number are divisible by a number then their difference is also divisible by that number. तो I hope कि आप इन रूल्स को जो वो समझ गए हैं अच्छे से, अगर नहीं समझे तो फिर से जो वो इसको देखिए, अगर फिर भी समझ ना आए तो लाइव क्लास में जो आप अपने डाउट्स को पूछ सकते हैं। आगे नेक्स्ट टॉपिक है प्राइम फैक्टराइजेशन। प्राइम फैक्टराइजेशन, अभी हमने जो वो फैक्टर निकाले, फैक्टर में जैसे हमने ट्वेंटी फोर के फैक्टर निकाले तो वन भी आ रहा था, टू भी आ रहा था, थ्री भी आ रहा था, फोर भी आ रहा था, सिक्स आया, फिर एट आ रहा था, फिर ट्वेल्व आया, फिर जो वो ट्वेंटी फोर, ये सारे जो वो ट्वेंटी फोर के ऑल फैक्टर हो गए, सारे फैक्टर हो गए। लेकिन अब बात करेंगे प्राइम फैक्टर की। अब आपको प्राइम फैक्टर से पहले प्राइम नंबर का पता होना चाहिए। प्राइम नंबर के बारे में आपको पहले से ही पता है। प्राइम नंबर वो नंबर होते हैं जो कि जिनके सिर्फ तो टू ही फैक्टर होते हैं। जैसे एग्जांपल के सबसे पहला प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर टू है, फिर जो वो थ्री है, फिर जो वो फाइव है। तो सबसे पहले टू से चेक करना है, फिर थ्री से, फाइव से, फिर सेवन से। अब हमारे पास जो भी नंबर आएंगे वो प्राइम नंबर ही आएंगे, तो इसको बोलते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन। तो फैक्टर ट्री भी आपको पता होना चाहिए, तो फैक्टर ट्री भी हम लोग यहाँ पे सीखेंगे। तो यहाँ पे फैक्टर ट्री के बारे में भी दिए गए हैं। जैसे जैसे एक छोटे से एग्जांपल से मैं यहाँ पे बता दूँ, बाकी फिर एक्सरसाइज में समझेंगे। जैसे यहाँ पे 90 लिखा है, तो 90 के जो वो यहाँ पे दो फैक्टर लिखे हैं, ठीक है, मतलब कि 90 किस किन दो नंबरों को मल्टीप्लाई करने पर 90 आता है। तो आपको बताया कि 10 को 9 से मल्टीप्लाई करने पर 90 आता है। देखिए ये जो दो एरो यहाँ पे लगे हैं, ठीक है, ये जो दो यहाँ पे एरो लगे हैं, इसका मतलब है 10 और 9 को मल्टीप्लाई करने पर 90 आना चाहिए, ठीक है। तो इसको बोलते हैं फैक्टर ट्री। ऐसे ही आगे चलेगा। जैसे टेन को तोड़ना है मैंने तो फाइव और टू में तोड़ सकता हूँ, क्योंकि फाइव टू जा जो टेन होता है। नाइन को तोड़ना है तो थ्री थ्री जा हो सकता है। I hope आप समझ गए होंगे। ऐसे जो आपने फैक्टर ट्री बनाना आपको आना चाहिए। जैसे यहाँ पे प्राइम फैक्टर जैसे निकालना है तो किसी भी नंबर का, जैसे यहाँ पे आया है two two five seven seven, तो ऐसे हमारे प्राइम फैक्टर निकलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज थ्री पॉइंट फाइव से। तो क्वेश्चन नंबर वन है which of the following statement are true. तो ये बोल रहा है कि कौन से जो ट्रू है इनमें से, तो हमने चेक करना है कौन से ट्रू है कौन से फॉल्स है, ठीक है। फर्स्ट देखिए यहाँ पे लिखा है if a number is divisible by three it must be divisible by nine. तो ये बोल रहा है कि अगर कोई नंबर जो वो थ्री से डिविजिबल है, चलिए एग्जांपल से समझते हैं। जैसे ट्वेल्व जो वो थ्री से डिविजिबल है, ट्वेल्व जो वो थ्री से डिविजिबल हो जाता है, ठीक है, फोर थ्री या ट्वेल्व होता है, पूरा पूरा चला जाएगा। अगर मैं बोलूँ it must be divisible by nine, तो क्या है ट्वेल्व जो वो नाइन से डिविजिबल हो रहा है? नहीं हो रहा है, ठीक है। इसका मतलब है ये बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। नेक्स्ट चेक करते हैं if number is divisible by nine, ये बोल रहा है कि अगर कोई नंबर जो वो नाइन से डिविजिबल है it must be divisible by three. तो ये बात सही है, क्योंकि हमने रूल्स में भी पढ़ा है कि अगर कोई नंबर मतलब कि जैसे किसी नंबर से डिविजिबल है तो उसका जो भी फैक्टर है, जैसे थ्री जो वो नाइन का ही फैक्टर है, तो उस नंबर को भी वो डिविजिबल कर जाएगा, ठीक है, उस नंबर को उसका फैक्टर भी डिविजिबल कर जाएगा। तो इसका मतलब ए स्टेटमेंट बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। देखिए एग्जांपल के लिए अगर कोई नंबर जो वो नाइन से डिविजिबल है, जैसे एटीन, एटीन नाइन से डिविजिबल है, ठीक है, नाइन टू जा एटीन होता है, तो क्या थ्री से डिविजिबल है एटीन? तो यस, थ्री से भी डिविजिबल है, सिक्स थ्री जा एटीन होता है। तो I hope आप समझ गए होंगे। Second statement are also, second statement जो वो सही है, ठीक है, हमने लास्ट में बताना है कौन कौन सी सही है बस। सी पार्ट में देखिए if a number divisible by eighteen, अगर कोई नंबर एटीन से डिविजिबल है it must be divisible by both three and six. ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। ये हो रहा है कि uh, अगर कोई नंबर जो वो एटीन से डिविजिबल है, ठीक है, अगर कोई नंबर एटीन से डिविजिबल है तो it must be divisible by both six and three.
देखिए कैसे, तो 18 से डिविजिबल वाला कोई नंबर लेते हैं, जैसे एटीन टू थर्टी सिक्स लेते हैं, थर्टी सिक्स जो वो 18 से डिविजिबल है, हमें पता है एटीन टू जा थर्टी सिक्स होता है, तो थर्टी सिक्स वो नंबर ले लिया हमने, ठीक है। चेक करते हैं कि क्या है 18 के फैक्टर थ्री और सिक्स, एटीन के ही फैक्टर हैं थ्री एंड सिक्स, क्या है थर्टी सिक्स जो वो थ्री और सिक्स से, तो थ्री से चेक करते हैं, थ्री से डिविजिबल है, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स होता है। क्या ये सिक्स से डिविजिबल है, तो सिक्स सिक्स क्या होता है, सिक्स से भी डिविजिबल हो गया, इसका मतलब ए स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। हमने रूल्स में भी पढ़ा है कि अगर आ, कोई नंबर जो किसी नंबर से डिविजिबल है तो उस उसके जो भी फैक्टर निकलेंगे उन नंबरों से भी जो वो ये डिविजिबल होगा। तो बी और सी जो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। नेक्स्ट डी देखिए, if a number is divisible by nine and ten both, ये हो रहा है कि अगर कोई नंबर जो वो नाइन टेन सॉरी नाइन मतलब कि नाइन और टेन दोनों से डिविजिबल है, then it must be divisible by ninety. ये बात भी बिल्कुल सही है। अगर कोई नंबर नाइन और टेन दोनों से डिविजिबल है तो वो इनके मल्टीपल इनके प्रोडक्ट से भी डिविजिबल होगा। ये रूल्स भी हमने पढ़ा था, तो डी भी बिल्कुल सही होगा, बी सी और डी जो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट ई देखिए, ई में लिखा है if two number are co prime, अगर कोई नंबर जो वो को प्राइम है, ठीक है, को प्राइम का क्या मतलब है, को प्राइम का मतलब है दो ऐसे नंबर जिनके बीच में जो भी कॉमन फैक्टर निकले, कॉमन फैक्टर सिर्फ वन ही हो, उसको बोलते हैं co prime number. At least one of them must be prime. ये बोल रहा है if two number are co prime at least उसमें से कम से कम one them must be prime, ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है, ऐसा पॉसिबल नहीं है। आ, हो सकता है दोनों ही प्राइम हो, हो सकता है दोनों ही प्राइम ना हो, ठीक है। तो इसका मतलब है ए बी स्टेटमेंट बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। एफ देखिए, all number which are divisible by four, मतलब कि सारे नंबर जो भी फोर से डिविजिबल हैं must also be divisible by eight, ठीक है। ये हो रहा है कि जैसे सभी नंबर जो भी फोर से डिविजिबल है, डिविजिबल बाई फोर, मतलब कि जैसे फोर से जो भी डिविजिबल, जैसे एट डिविजिबल है, ट्वेल्व डिविजिबल है, तो चलिए दो ही नंबर लेते हैं। तो ये वो रहा है कि must also be divisible by eight, तो एट से तो हो जाएगा, ठीक है, एट से तो हो जाएगा, लेकिन एट क्या ट्वेल्व से डिवाइड हो जाएगा, अच्छा सॉरी ट्वेल्व से एट हो जाएगा, नहीं होगा। तो इसका मतलब है ए बी स्टेटमेंट जो वो बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए G part, G part all number which are divisible by eight, ठीक है, must also be divisible by four. हाँ, ये बात बिल्कुल सही है कि सारे नंबर जो भी एट से डिविजिबल है वो फोर से डिविजिबल होंगे ही, क्योंकि एट का ही फैक्टर जो वो फोर है, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए जैसे सिक्सटीन, सिक्सटीन एट से डिविजिबल है, ठीक है, और भी कई सारे एग्जाम्पल ले सकते हैं, ट्वेंटी फोर ले सकते हैं, तो सिक्सटीन फोर से भी डिविजिबल है, सिक्सटीन फोर से भी डिविजिबल हो जाता है।
तो जी पार्ट भी बिल्कुल सही निकला। एच पार्ट देखिए, एच पार्ट में लिखा है if a number is exactly divided divide two number separately, अगर कोई नंबर जो वो एग्जैक्ट डिवाइड कर जाता है दो नंबर को सेपरेट तरीके से, it must exactly divide their sum. हाँ, ए भी रूल्स ही है यहाँ पे दिया है, तो रूल्स ही हमने पढ़ा था कि अगर आ, कोई नंबर जो वो दो नंबर से डिवाइड हो जाता है तो वो नंबर से जो वो उन दोनों का जो सम होगा उन दोनों को प्लस करके वो भी डिवाइड कर जाएगा। लास्ट देखिए, if a number is exactly divide the sum of two number, sorry if a number, last दिया है यहाँ पे, if a number is exactly divide the sum of two number, अगर कोई नंबर जब वो दो नंबर के सम से डिवाइड हो जाता है, it must exactly divide the two number separately. ये बात बिल्कुल गलत है, ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो आप इनके जो वो आंसर भी यहाँ पे देख सकते हैं, बी सी डी जी और एच आर ट्रू, ये जो हम हमने यहाँ पे बताए बी सी डी एच और जी और एच जो वो ट्रू है, बाकी सारे इसमें फॉल्स है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। क्वेश्चन नंबर टू जो वो काफ़ी इजी क्वेश्चन है। Here are two different factor trees, ठीक है। देखिए यहाँ पे फैक्टर ट्री जो वो कुछ अलग अलग भी हो सकते हैं, ऐसा नहीं है फैक्टर ट्री जो वो सबके सेम ही होंगे, अलग अलग भी हो सकते हैं। राइट द मिसिंग नंबर बोला है, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया था कि सिक्सटी को मैं लिख सकता हूँ सिक्स टेन जा, ठीक है, सिक्स टेन जा, टेन और सिक्स को मल्टीप्लाई करके जो वो सिक्सटी आता है, इसलिए जो वो दो एरो लगा करके टेन और सिक्स लिख लिया। और भी फैक्टर बन सकते हैं, जैसे सिक्सटी और भी लिख सकता हूँ, जैसे थ्री लिख दिया और ट्वेंटी यहाँ पे लिख दिया, ट्वेंटी थ्री या सिक्सटी होता है, तो ट्वेंटी और थ्री भी मैं यहाँ पे लिख सकता था। तो फैक्टर ट्री जो वो डिफरेंट भी हो सकते हैं, तो इससे आपने जो वैसे कन्फ्यूज़ नहीं होना है कि फैक्टर ट्री यहाँ पे कुछ और है, हमने जो कुछ और बनाया है, कोई बात नहीं। जैसे यहाँ पे सिक्स और टेन, तो यहाँ पे टू टू को किससे मल्टीप्लाई करूँ कि सिक्स आ जाए, मतलब कि दो एरो लगे हैं तो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करने पर ही वो आना चाहिए, तो टू थ्री जा होना चाहिए, तो थ्री यहाँ पे लिख लिया। फाइव को मैं किससे मल्टीप्लाई करूँ कि यहाँ पे आ जाए, तो फाइव टू जा होता है टेन, तो यहाँ पे टू आ जाएगा, ठीक है। आई होप आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पे ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ये यहाँ पे सिक्सटी लिखा है, यहाँ पे थर्टी, अच्छा वही क्वेश्चन आ गया थर्टी और यहाँ पे थ्री आ जाएगा, क्योंकि थर्टी थ्री जा, सॉरी थर्टी थ्री जा नहीं होता है, थर्टी टू जा होता है, ठीक है, थर्टी टू जा यहाँ पे आ जाएगा, थर्टी टू जा, क्योंकि थर्टी टू जा सिक्सटी होता है, टू यहाँ पे आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे थर्टी है, थर्टी से जो वो दो एरो लगे हैं, मतलब कि टेन और इस नंबर को मल्टीप्लाई करने पर थर्टी आता है, तो टेन थ्री जा होता है, तो यहाँ पे थ्री आ जाएगा। अब टेन से यहाँ पे दो एरो लगे हैं तो इसको और इसको मल्टीप्लाई करने पर टेन आना चाहिए, तो या तो फाइव टू जा ले लें, मतलब फाइव टू जा ही लेना पड़ेगा, टू फाइव, तो टू यहाँ पे ले लिया मैंने, फाइव यहाँ पे ले लिया, या फाइव यहाँ पे ले लो, टू यहाँ पे ले लिया, एक ही बात है, ठीक है। तो ऐसे आपने इसको कंप्लीट करना है। आप इसके आंसर भी यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए फाइव टू लिया है, थ्री लिया है और यहाँ पे टू लिया है, ठीक है। ए, ए जो ए वाला पार्ट है वो मैंने आपको बता दिया है, ए जो वो आपको यहाँ पे सॉल्यूशन में नहीं मिलेगा, ठीक है। तो दो क्वेश्चन तक आज आप कंप्लीट करेंगे। Okay, thank you and have a nice day.